कलाकारी तो फिर तो कलंदर कह दो TMC सांसद को, कलंदर इस काम को करता है, वो व्यंग्य करता है, व्यवस्था करता है। उच्च सदन में बैठ करके उपराष्ट्रपति के प्रति ऐसा व्यवहार करना, इसको कलाकारी बताएंगे? तो हमको तो लगता है कि राहुल गांधी भी बहुत बड़े कलाकार हैं, क्योंकि वो भी सदन में आंखें किस तरह से चलाते हैं संपूर्ण भारत देखता है। वो सदन में किस तरह का व्यवहार करते हैं यह भी भारत देखता है। वो अपने को प्रधानमंत्री का दावेदार बोलते हैं और एक सदन के, उच्च सदन के उपराष्ट्रपति का जहाँ अपमान हो रहा है वो वीडियोग्राफी कर रहे हैं। शर्म के मारे मर जाना चाहिए इनको। मैं तो ये कहता हूँ कि जाटों को सड़क पर आकर के अपने नेता के सम्मान में खड़ा हो जाना चाहिए। ये congress की जरूरत और congress का ये दुर्व्यवहार है, इसका हम सब लोग विरोध करते हैं। ये मेरे तो ये कहना है कि राहुल तो कुछ भी नहीं, वो तो स्वयं पिक्चर बना रहे थे, उनको वो क्या माफ़ी मांगे? माफ़ी तो खड़गे जी को मांगनी चाहिए, माफ़ी तो सोनिया जी को मांगनी चाहिए, राहुल को कोई माफ़ी नहीं मांगनी चाहिए। राहुल तो उसमें शामिल थे, राहुल तो उस योजना में शामिल थे जिस योजना में उनके साथ गलत टिप्पणी की जा रही थी और वो उस व्यवस्था को वो शामिल थे और वीडियो बना रहे थे, तो वो क्या माफ़ी मांगेंगे? ऐसे धूर्तों से माफ़ी की कभी उम्मीद की जा सकती है क्या? देखिए, ये किसान का अपमान हुआ है, उपराष्ट्रपति जी का हुआ नहीं, उनकी पूरी बरादरी का, जाट समाज का भी अपमान हुआ है। मैं इस अपमान को ये देख रहा हूँ कि 24 में घोर घोर घृणात्मक रूप से विपक्ष को सबक सिखाने का काम ये जनता करेगी, जनमानस करेगा, हम सब लोग मिल करके करेंगे।
नमस्कार, मैं हूं केशव बालान। देश के उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ की मिमिक्री करना TMC सांसद kalyan banerji को इतना भारी पड़ गया कि अब पूरे देश भर में विरोध हो रहा है। और इस बात का कि उनकी मौजूदगी में राहुल गांधी भी थे, उस विरोध प्रदर्शन के दौरान राहुल गांधी स्वयं वीडियो बना रहे थे। भाजपा इसे एक किसान के बेटे के अपमान के रूप में देख रही है और माफी मांगने की लगातार बात रख रही है। लेकिन आज खास इसी मुद्दे पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं विधायक सदस्य विधान परिषद aligarh हाथरस चौधरी ऋषिपाल जी। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका खबर इंडिया पर। कैसे देखते हैं कि जगदीप धनखड़ का मिमिक्री करना और वो भी राहुल गांधी की मौजूदगी में वो स्वयं वीडियो बना रहे थे, सबसे पहले इसे कैसे देखते हैं आप?
देखिए, एक तरह से ये किसान का, गरीब का, जो नीचे से आने वाला व्यक्ति है उसका अपमान है। ये हमारे देश के उपराष्ट्रपति हैं जिनको सबको श्रद्धा से, सम्मान से जिनके साथ करना चाहिए। मैं तो ये मानता हूँ कि प्रत्येक सदस्य के साथ सम्मान और व्यवहार ठीक से सब चाहिए। जब सदन में बैठे हैं तो संपूर्ण भारत ही नहीं, संपूर्ण विश्व देखता है आपकी प्रतिक्रिया कि आप कर क्या रहे हैं, आपका नेचर क्या है, आपका सिद्धांत क्या है, आपका उच्च सदन में व्यवहार क्या है। उस सदन में उपराष्ट्रपति का अपमानित करना, बेइज्जती करना, उनकी मिमिक्री करना, उनके बारे में विभिन्न प्रकार की से करना, और राहुल गांधी जो अपने आप को congress का स्थापित नेता और गांधी परिवार का एक बड़ा चेहरा जिसे मानते हैं और उसकी वीडियो बना रहे हैं, ये बहुत शर्मनाक बात है। TMC का सांसद mamta banerji अथवा उनकी टीम पूरी, ये एक नहीं सैकड़ों अपराध इस तरह के कर चुके हैं। इन अपराधों की अपार गिनती है। इससे पूर्व भी उन्होंने देश के राष्ट्रपति का अपमान किया, जो कि पहली राष्ट्रपति हैं जो आदिवासी वनवासी क्षेत्रों से आती है, और ये पहला सौभाग्य था। और उनको कैसे शब्द से संबोधित किया, इनको लज्जित होना चाहिए, इनको शर्म आनी चाहिए। मैं तो यहाँ तक कहता हूँ कि खड़गे जी को, जो congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उनको इसमें क्षमा याचना करनी चाहिए संपूर्ण भारतवर्ष से, संपूर्ण सदन से, और ये कहे कि भविष्य में ऐसी गलती ना होगी, तब किसान का, गरीब का, जाटों का सम्मान बचेगा। मैं तो ये कहता हूँ कि जाटों को सड़क पर आकर के अपने नेता के सम्मान में खड़ा हो जाना चाहिए। ये congress की जरूरत और congress का ये दुर्व्यवहार है, इसका हम सब लोग विरोध करते हैं। ये कम्युनिस्ट, सोशलिस्ट, वामपंथ, ये सब देश के प्रति अशोभनीय सोच रखते हैं, बहुत भ्रष्ट हैं, बहुत खराब सोच रखते हैं, इसलिए मैं घोर निंदा करता हूँ।
आप मानते हैं कि जाट समुदाय से आने वाले जगदीप धनखड़ जी पहली बार ऐसा है कि एक, एक उच्च पद पर एक जाट समाज से कोई व्यक्ति आकर के इतने विराजमान किया जाता है उन्हें, शायद इस जाट समाज के चेहरे को congress पचा नहीं पा रही है।
अभी ऐसा लग रहा है कि भाई उपराष्ट्रपति धनखड़ जी बन गए तो जाटों का भारतीय जनता पार्टी की ओर झुकाव है, और जब धनखड़ जी के बनने के बाद ये तो स्वाभाविक रूप से है कि जाटों में प्रसन्नता थी कि हमारा भी कोई राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति बने, तो चौधरी चरण सिंह जी के बाद एक प्रमुख पद पर भारतीय जनता पार्टी ने उनको बैठाला। हम भारतीय जनता पार्टी modi जी के नेतृत्व को बहुत धन्यवाद करते हैं, लेकिन साथ ही इस कृत्य के लिए संपूर्ण विपक्ष की मैं घोर निंदा करता हूँ और मैं ये कहता हूँ कि उनको क्षमा मांगनी चाहिए, संपूर्ण देश के सामने क्षमा मांगनी चाहिए, संपूर्ण बिरादरी के सामने क्षमा मांगनी चाहिए। kisan, मजदूर, खेत कल्याण में काम करने वाले लोगों को जो अपमान हुआ है उसके लिए क्षमा मांगनी चाहिए। इससे पहले कोई समझौता होना नहीं चाहिए।
लेकिन congress कह रही है कि मिमिक्री करना एक अपमान नहीं बल्कि एक कला है और कलाकारी उन्होंने दिखाई है सांसद, TMC सांसद ने।
कलाकारी तो फिर तो कलंदर कह दो TMC सांसद को, कलंदर इस काम को करता है, वो व्यंग्य करता है, व्यवस्था करता है। उच्च सदन में बैठ करके उपराष्ट्रपति के प्रति ऐसा व्यवहार करना, इसको कलाकारी बताएंगे? तो हमको तो लगता है कि राहुल गांधी भी बहुत बड़े कलाकार हैं, क्योंकि वो भी सदन में आंखें किस तरह से चलाते हैं संपूर्ण भारत देखता है। वो सदन में किस तरह का व्यवहार करते हैं यह भी भारत देखता है। वो अपने को प्रधानमंत्री का दावेदार बोलते हैं और एक सदन के, उच्च सदन के उपराष्ट्रपति का जहाँ अपमान हो रहा है वो वीडियोग्राफी कर रहे हैं। शर्म के मारे मर जाना चाहिए इनको।
राहुल गांधी को आ, शायद आपको लगता है कि टोक करके उनको रोकना चाहिए था,
उनको प्रतिक्रिया देनी थी। वास्तविक जानकार होते, योग्य होते और ये, ये सबके प्रति संपत्ति रखने वाले होते तो उनको बीच में ही TMC सांसद को रोकना चाहिए था और ये कहना चाहिए था कि भाई ठीक है, ये मेरे अलायंस में से, इसलिए मैं भी इनसे क्षमा मांगता हूँ, भविष्य में ऐसे नहीं होना चाहिए, ये करना चाहिए था, लेकिन वो उन्होंने किया नहीं।
लेकिन मल्लिकार्जुन खड़गे जो रा, राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं congress के समय और बुजुर्ग भी हैं, लेकिन वो कहते हैं कि सदन के ये बाहर की बात है और इसको इतने तूल दिया जा रहा है, भाजपा इसको जानबूझ करके तूल दे रही है।
सदन, सदन के बाहर की बात है कि सदन के भीतर की बात है, मल्लिकार्जुन खड़गे जी के सामने वो एक दलित चेहरा है, दलित समाज से आते हैं, उनके बारे में ऐसी टिप्पणी की जाती तो क्या रहता, उनके बारे में ऐसा किया जाता तो क्या रहता, पूरे देश भर के अंदर कैसी प्रतिक्रिया होती? ये खड़गे जी एक बार बता देंगे क्या प्रतिक्रिया होती? ये ये अपने मुंह से कह दें कि मैं, मेरे साथ ऐसी मिमिक्री होती या मेरे साथ ऐसा दुर्व्यवहार होता तो कोई प्रतिक्रिया नहीं होती। एक बार बोल के तो देखें।
लेकिन प्रधानमंत्री modi जी ने फोन किया है जगदीप धनखड़ जी को, तो उनसे कहा है कि ये मैं पिछले जो आपने आज सहा है ये मैं पिछले 20 साल से सहन कर रहा हूँ।
ये modi जी अपबीती कह रहे हैं और modi जी सत्य बोल रहे हैं। modi जी को कब किस समय पर इस गठबंधन ने अथवा congress ने अथवा congress के जितने भी अट्ठाईस सत्ताईस साथी हैं, इन्होंने कब कब गालियां नहीं दी हैं। वह modi जी भी तो एक kisan परिवार से, गरीब परिवार से आते हैं, इतने साधारण बैकवर्ड के परिवार से आते हैं, इसलिए तो उनकी प्रतिक्रिया रही है, इसलिए modi को हमेशा कहते रहे। ये इनका स्वभाव बन गया है। जब modi जी को कह दिया तो उपराष्ट्रपति कहने में क्या दिक्कत है, ये उनका स्वभाव है। इस स्वभाव को वापस लेना होगा, इसकी क्षमा याचना करना पड़ेगा, नहीं तो इसका प्रतिक्रिया, इसका परिणाम 2024 में इस संपूर्ण संगठन को, विपक्ष को भोगना पड़ेगा।
हम देख रहे हैं कि आज जब से ये घटना हुई है, जब से मिमिक्री का ये मुद्दा उठा है सदन में, उसके बाद से लगातार पूरे देश में जगह जगह विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं congress के खिलाफ में और उसको किसानों का विरोधी बताया जा रहा है। आप कैसे मानते हैं कि इस मामले में राहुल गांधी को या सोनिया गांधी को स्वयं माफी मांगनी चाहिए?
मेरे तो ये कहना है कि राहुल तो कुछ भी नहीं, वो तो स्वयं पिक्चर बना रहे थे, उनको वो क्या माफी मांगे। माफी तो खड़गे जी को मांगनी चाहिए, माफी तो सोनिया जी को मांगनी चाहिए, राहुल को कोई माफी नहीं मांगनी चाहिए। राहुल तो उसमें शामिल थे, राहुल तो उस योजना में शामिल थे जिस योजना में उनके साथ गलत टिप्पणी की जा रही थी और वो उस व्यवस्था को वो शामिल थे और वीडियो बना रहे थे, तो वो क्या माफी मांगेंगे? ऐसे धूर्तों से माफी की कभी उम्मीद की जा सकती है क्या?
देखिए, इस बीच में महागठबंधन की अभी जो बैठक हुई, आखिरी जो बैठक हुई, उसमें मल्लिकार्जुन खड़गे जी को प्रधानमंत्री उम्मीदवार के रूप में प्रस्तावित नाम रखा जाता है और जिसमें mamta banerji ने और अरविंद केजरीवाल जी ने प्रस्तावित एक समर्थन किया उसका। लेकिन सवाल इस बात का है कि लगता है कि modi के सामने अब खड़गे चुनौती बनके उभरे हैं।
modi के सामने कोई भारतवर्ष का पूरे विश्व के अंदर कोई नेता उनके सामने चुनौती बन, बने के उभरे, ये संभव नहीं है। आज आपने देखा होगा सर्वे आया था तो अठहत्तर प्रतिशत modi जी को पूरे विश्व के अंदर स्थान मिला, बाकी नेता कितने पीछे रह गए। जो विकसित भारत, विकसित देश थे, जो संपन्न राष्ट्र थे, अपने को दुनिया का ताकतवर कहते थे, उनकी स्थिति और modi जी की स्थिति अलग है। खड़गे जी की तुलना और modi जी की तुलना करना तो एक असंभव है, ये बहुत गलत तरीके से किया। लेकिन इसके बाद में दूसरी बात यह है कि खड़गे जी का नाम विपक्ष ने प्रस्ताव रखा और ममता जी ने रखा, मैं उनका धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने दलित का एक प्रस्ताव करा, लेकिन उन्होंने कोई विचार नहीं किया कि जो जिस परिवार का जो जो परिवार नेतृत्व कर रहा है आपके गठबंधन का, congress का, उन्होंने कभी दलितों को स्वीकार ही नहीं किया। भीमराव अंबेडकर को हरा दिया इन्होंने, भीमराव अंबेडकर जी को हमेशा अपमानित किया। ये वैसा पर, ऐसा परिवार है, इस परिवार के अलावा कोई दूसरा नहीं, नाम ही नहीं आ सकता। आपने अपनी कह दिया कि मैं समर्थन करता हूं, लेकिन आपने दूसरी बात भी बोल दी कि हम पंजाब में कोई समर्थन नहीं करेंगे। सपा कह रही कि उत्तर प्रदेश में कोई समर्थन नहीं करेंगे, ममता जी कह रही हैं कि हम लोग बंगाल में कोई समर्थन नहीं करेंगे, हम congress को अपने हिसाब से ठीक देंगे। तो एक तो इनका जो गठबंधन है वो फर्जी है और बेशर्मों का, भ्रष्टों का, और यहाँ तक कि पूरे देश को जिन्होंने लूट करके खाया है, जो चीन की बात करते हैं, दूसरे देशों की बात करते हैं, जो कम्युनिस्ट हैं, माओवादी है, सोशलिस्ट हैं, इन सब का भ्रष्टाचारियों का एक गठबंधन बना है। इस गठबंधन की भूमिका क्या रहेगी मैं आपको बता देता हूं, ये हाशिए पर खड़ा रहेगा, क्योंकि पिछली बार हमको 2019 के चुनाव में 22 करोड़ 90 लाख वोट मिला था। इस बार भारतीय जनता पार्टी लगभग 33 करोड़ वोट, वोट लेकर के 350 सीटें अपने लेकर के आएगी और उसके गठबंधन की 400 सीटों से पार हम लोग को लेकर के आएंगे। ये हमारा वादा है और दावा भी है। और बाकी गठबंधन तो ये सब चल रहे हैं, सब हवा में फर्जी गठबंधन है, मुझे कुछ नहीं लगता। स्वार्थियों को, घोटालेबाजों का गठबंधन है, कितना चलेगा। आज, आज यूट्यूब के माध्यम से, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के माध्यम से, प्रिंट मीडिया के माध्यम से व्यक्ति दूर दराज में हर जगह पर बैठा है, वो सब जानता है कि सत्य क्या है।
modi की गारंटी क्या है? modi के प्रति विश्वास क्या है? modi आज देश में जो चाहे सो करते हैं। modi जी जब दलित, मजदूर, kisan, रेहड़ी, पटरी, शौचालय, गैस कनेक्शन, उज्ज्वला योजना और आयुष्मान का कार्ड दे करके पचपन करोड़ लोगों को लाभान्वित करते हैं, चार करोड़ आवास देते हैं, इनकी कल्पना से विपक्ष की कल्पना से बाहर है आज modi जी का ये नेतृत्व। modi जी की गारंटी जिसकी लेते हैं तो modi की गारंटी बनी, modi एक ब्रांड है, modi एक सत्य का ब्रांड है। उत्तर प्रदेश के अंदर भारतीय जनता पार्टी की सरकार 2017 से 17 में जब आई थी तो हमने वायदा किया था कि हम किसानों का कर्जा माफ करेंगे, तो हमने छियासी लाख किसानों का छत्तीस हजार करोड़ रुपया कर्जा माफ किया है। और इंफ्रास्ट्रक्चर के मामले में modi का मुकाबला कर सकते हैं क्या? पूरे देश भर के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर की क्या स्थिति है, आज मेडिकल कॉलेजों की क्या स्थिति है, आज इंजीनियर कॉलेज कितने बढ़ गए, आज हवाई पट्टियां, हवाई जहाज कहाँ कहाँ से डेवलप होने की व्यवस्था हो गई। ये दुनिया देख रही है भारत के अंदर कि भारत के अंदर क्या हो रहा है, भारत कितनी गति से बढ़ रहा है। उनके समय में दसवें स्थान पर भारत हुआ करता था, आज पांचवें स्थान में है। उनके समय में देश भिखारियों के रूप में कटोरा लेकर के दूसरे जाते थे, इनके राष्ट्राध्यक्ष को कोई रिसीव करने नहीं आता था। आज modi के पैर छूने छूने वाले देश पड़े, आज modi को गले लगाने वाले देश पड़े, आज modi के सामने खड़े हो, हाथ जोड़कर खड़े होने वाले देश पड़े। आज modi के जब modi कुछ किसी शब्द को बोलते हैं तो रूस ही नहीं, यूक्रेन रूस के दोनों के युद्ध बंद हो जाते हैं। अमेरिका उम्मीद करता है। आज वो देश के अंदर भी जो modi के विरोधी है, जो घोर विरोधी है, जो गाली देते पी पी कर, वो कहते हैं कि अगर modi चाहे तो इजराइल में युद्ध बंद हो सकता है, इजराइल युद्ध रोक सकता है। आज उनको भी विश्वास है कि modi दुनिया की ताकत है, लेकिन बोलेंगे कुछ और करेंगे कुछ। उनका चरित्र दोहरा चरित्र है और दोहरा चरित्र आज सोशल मीडिया के माध्यम से खेत खलिहान में काम करने वाले रिक्शे वाले को भी पता है, आज पटरी वाले को भी पता है कि किसका चरित्र क्या है। इसलिए modi का कोई मुकाबला नहीं है। modi जैसा नेता मैं तो समझता हूँ कि युगों में पैदा होता है, जो युगों युगों में पैदा होता है। ये modi इस इक्कीसवीं सदी के वह हीरा है जो बहुत लंबे समय तक दुनिया में प्रकाशमान रहेंगे। उनका नाम स्मरण सम्मान के साथ नहीं, स्वाभिमान के साथ भारत में लिया जाता रहेगा, संपूर्ण विश्व में लिया जाता रहेगा।
लेकिन मल्लिकार्जुन खड़गे को जो प्रस्तावित नाम रखा गया है, लगता है कि नीतीश कुमार के पीएम बनने के सपने को झटका लगा है।
ये उनका अंदरूनी मामला है, वो फर्जी गठबंधन है, फर्जी बात करेगा, अपने अपने स्वार्थ में सब लोग डूबते रहेंगे। वहाँ तो ये नहीं पता कि कौन कौन प्रधानमंत्री, अरे कोई प्रधानमंत्री कोई मंत्री लायक नहीं थे तुम यारो, कहाँ कहाँ सब खड़े हो गए हो तुम ला करके, कौन कौन खड़े हो गए जो प्रधानमंत्री का ख्वाब देख रहे हैं। congress सपा ये कह रही है कि हम देखेंगे निर्णय करेंगे, और सपा की दो हज़ार, दो हज़ार चौदह से पहले दस सीटें थी, घट करके पाँच रह गई भाई। अब के एक आध भी आएगी कि नहीं आएगी, मैं तो कहता हूँ एक भी उत्तर प्रदेश के अंदर तो ख्वाब कोई है नहीं कि आएगी, किसी दूसरे प्रांत में मिलकर के इन्होंने गठबंधन कर लिया, एक आध सीट ले ली तो कोई उम्मीद कर लगती है, लेकिन उत्तर प्रदेश में कोई उम्मीद किसी की लगती नहीं है।
लेकिन कैसे देख रहे हैं, क्योंकि जिस हिसाब से खड़गे का जो जगदीप धनखड़ हैं, उनका जो अपमान हुआ है, लगता है कि 2024 में उसका परिणाम देखने को मिलेगा या फिर उस अपमान का बदला जनता लेगी?
देखिए, ये kisan का अपमान हुआ है, उपराष्ट्रपति जी का हुआ नहीं, उनकी पूरी बरादरी का, जाट समाज का भी अपमान हुआ है। मैं इस अपमान को ये देख रहा हूँ कि चौबीस में घोर घोर घृणात्मक रूप से विपक्ष को सबक सिखाने का काम ये जनता करेगी, जनमानस करेगा, हम सब लोग मिल करके करेंगे।
आपको लगता है कि इस मामले में अब इस अपमान के मामले में राकेश टिकैत जैसे नेता को भी सामने आना चाहिए।
राकेश टिकैत भी ये फर्जी नेता है, वो जहाँ स्वार्थ होता है वहाँ खड़े होते हैं, बाकी जब बिरादरी की बात आती है, किसान की सम्मान की बात आती है तो बोलते नहीं है। अपने स्वार्थ में क्या है, उनको स्वार्थ कहाँ सिद्ध हो रहा है वहाँ पर बोलते हैं, नहीं तो ये सबसे पहले बोल गए होते अब तक। अब उनके शरीर के अंदर किसान वाला खून होता या महात्मा टिकैत के वो असली वारिस होते तो फटाफट से विरोध की प्रतिक्रिया में आगे होते, लेकिन आज उन्होंने एक शब्द भी नहीं बोला। इसलिए वो उनके लिए नहीं, उनकी पूरी बिरादरी के लिए, उनकी पूरे समर्थकों के लिए ये बहुत ही बहुत ही बहुत ही अपमान की बात है।
एक आखिरी सवाल 2024 में परिणाम क्या देख रहे हैं, स्थिति क्या देख रहे हैं कि जिस हिसाब से एक एनडीए है और उसके सामने इंडिया गठबंधन?
मैंने आपसे पहले भी कहा था कि भारतीय जनता पार्टी अपने दम पर साढ़े तीन सौ सीटें देश में लेकर के आएगी और गठबंधन के साथ 400 को पार करेगी। आज उत्तर प्रदेश की आप स्थिति देख रहे हैं तो उत्तर प्रदेश में केवल और केवल modi योगी की लहर बह रही है। वहाँ पर गुंडे, मवाली, माफिया, भारतीय जनता पार्टी में सबका मन है। एक एक मुखिया को इनको छोड़ दो ना तो सबका मन भारतीय जनता पार्टी से टिकट पाने का है। आज सब लाइन में लग रहे हैं। अब कोई तय कर लेना तो इनमें से इनके पास से खाली हो जाएंगे घर इनके, तो कहाँ गठबंधन की बात करते हैं ये और कहाँ भारतीय जनता पार्टी के सामने टिकने की बात करते हैं। लेकिन हाँ, ये द्वंद्व करते करते दिखाते रहते नहीं, राजनीति खत्म होगी इनकी। ये अंतिम सांसें सारे गठबंधन मिल करके ले रहे हैं। congress निर्जीव हो चुकी है, इसमें अब कोई जीवन congress के अंदर कोई बचा नहीं है। congress के अंदर नेतृत्व भी कोई नहीं बचा है जिससे भविष्य में भी कहा जा सके कि नहीं है। लोग तो कहते हैं कि 2024 की, मैं कह रहा हूँ 29 में भी कुछ नहीं होगा, सैंतालीस तक कुछ नहीं होगा। सैंतालीस तक भारतीय जनता पार्टी की सरकार रहेगी, सैंतालीस तक भी कोई विपक्ष कोई नेतृत्व है नहीं। इसलिए नेतृत्व की बात करना, modi के मुकाबले की बात करना, तो ये तो फर्जी लगती है। और इसको आम व्यक्ति, रिक्शा चलाने वाला भी व्यक्ति जानता है, जब modi का नाम आ जाए, किसी का नाम आ जाए तो, तो पप्पू कह करके कुछ कुछ कह करके निकल जाते हैं लोग, व्यंग करते हैं।
लेकिन प्रधानमंत्री modi ने दो तक भारत को विकसित देश बनाने का संकल्प लिया है, सपना देखा है।
ये तो आपको वैसे भी दिखाई दे रहा होगा कि आज भारत ने जो, भारत की जो व्यवस्था है, अर्थव्यवस्था, वो पाँचवें नंबर की हो गई है। भारत की निकट में पच्चीस छब्बीस में जाकर के अर्थव्यवस्था तीसरे नंबर की हो जाएगी और भारत उन्नीस सौ सैंतालीस दुनिया का सबसे संपन्न राष्ट्र होगा। ये आप कल्पना कर रहे हैं। आज देखो इंफ्रास्ट्रक्चर के मामले में कितना है। आज हम लोग जो है एटम बम नहीं, उससे आगे की योजना भी बना रहे हैं। आज देश के अंदर जहाज बनना है, आज देश बाहर से जहाज लेने जाए, जेट इस तरह के डेवलप किए जा रहे हैं कि दुनिया भारत से मांगने की स्थिति में है। हमें ट्रेनें उस तरह की डेवलप करने जा रहे हैं कि दुनिया की ट्रेनों से 21 हमारी ट्रेनें निकल के जा रही हैं। हम किस क्षेत्र की बात करते हैं जहां हमारे भारतवर्ष के अंदर डेवलपमेंट नहीं है। यहाँ पर 140 करोड़ आबादी है और 140 करोड़ में 65 करोड़ युवा है और उस युवा के दम पर भारत दुनिया का सिरमौर बनेगा। भारत दुनिया के सामने एक सम्मान से खड़ा होगा, क्योंकि भारत का युवा अब अपने को डेवलप करना चाहता है, देश को संपन्न और स्वाभिमान के साथ देखना चाहता है। जब से modi जाए संपूर्ण विश्व के अंदर भारत प्रवासियों का, जो प्रवासियों का कितना सम्मान बढ़ा है, वो कल्पना कि किसी प्रवासी से चर्चा करेंगे तो गदगद हो जाता है कि जब से modi आए तब से हमको गर्व से कहता है हम भारत के हैं। नहीं, उससे पहले सोचते थे कि कहाँ का बताएं, लेकिन कहीं बता नहीं पाते थे। आज हम कहते हैं कि भारत भारत के, और भारत के कहते ही सम्मान करते, पासपोर्ट भारत का देखते ही कहते थे ठीक है निकलो, भारत में फ्रॉड नहीं है, भारत में गलत लोग नहीं है, भारत में सज्जन और आध्यात्मिक लोग हैं, भारत में राष्ट्रवादी लोग हैं, भारत के वफादार लोग हैं, भारत के ईमानदार लोग हैं। ऐसा दुनिया के अंदर modi जी के आने के बाद बोला जाता है।
बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बातचीत के लिए।